दोस्तों, दिवाली शुरू हो चुकी है और सब तरफ लग चुकी है sale. Sale जिसका आपको बेसब्री से इंतज़ार होता है, चाहे Online Shopping हो या विंडो shopping हो, कुछ में भी हो, आपको sale का बोर्ड देखकर बहुत मज़ा आ जाता है। सब तरफ shopping मॉल्स खाली हैं, लेकिन sale आते ही भर जाएंगे। सभी लोग पागलों की तरह shopping करेंगे। और अगर sale देखकर क्या आपका दिल भी ऐसा ही बोलता है?
ये लड़की पागल है, पागल है, पागल है, पागल है। ये लड़की पागल है, पागल है, पागल है।
और दोस्तों, अगर आप sale में सोच रहे हैं कि किसी भी तरह का सामान सस्ता मिलेगा या Online Shopping में जो भी फेस्टिवल्स की सीज़न की sale होती है उसमें आपको चीज़ें सस्ती मिलेंगी, तो कहीं ना कहीं आप इस वीडियो को पूरी तरह से देखिए, क्योंकि इसमें हम प्रॉपरली कंपैरिजन करेंगे ताकि आपके क्रेडिट कार्ड का बिल ज़्यादा ना आए और आप इन लुभावने offers में फंसे नहीं। तो अब आपके सामने आने वाला है Great Indian Festival amazon का, और साथ ही साथ दूसरी वेबसाइट है जो है flipkart, और शुरू होने वाला है उस पर the big billion days. मैं इन वेबसाइट्स के खिलाफ नहीं हूँ, और भी वेबसाइट्स हैं, इन सब में हमको देखना है और रेट में कंपेयर कर रहा हूँ कि Festival Season में क्या होता है। तो देखिए, जो पाँच हज़ार तीन सौ संतानवे रुपये का गीज़र था वो हो चुका है पाँच हज़ार छः सौ सत्तर में। राइट हैंड साइड वाली रेट्स हैं फेस्टिवल के पिछले फेस्टिवल की, यानी अगस्त के फेस्टिवल की, और ये लेफ्ट हैंड साइड है नई रेट्स इस फेस्टिवल की। वन नाइन्टी रुपीज़ का शैम्पू हो चुका है टू हंड्रेड एंड सिक्सटी सिक्स का, यानी रेट्स को बढ़ा दिया गया है। जो निविया का बॉडी लोशन 263 रुपीज़ का था वो हो चुका है 300 रुपीज़ का, इतना डिफरेंस है। और उसके बाद आपको 10% discount देते हैं और ये बोलते हैं sale है। 239 रुपीज़ का बॉडी लोशन जो मैंने खुद ने पहले परचेज़ किया था वो इस Festival Sale में हो चुका है 279 रुपीज़ का, यानी हर आइटम पे रेट। और ये देखिए 215 रुपीज़ का लैक्मे का पीच जो एक पे एक फ्री था उस टाइम, वो अब सिंगल पीस है 325 रुपीज़ का। ध्यान से समझिए। और ये तो गजब ही है, 295 रुपीज़ का जो बैडमिंटन का सेट है रैकेट का, वो हो चुका है 489 रुपीज़, यानी डबल रेट हो चुकी है। और आप सोच रहे हैं कि Festival Season में आपको सस्ता मिलेगा। और ये देखिए बुक है 79 रुपीज़ की जो मैंने परचेज़ की थी और अब हो चुकी है 149 रुपीज़ प्लस डिलीवरी चार्जेस। इन्होंने रेट्स बढ़ा दिए हैं, तो फिर आप क्या करेंगे? अगर आप पहले से अपने कार्ट में shopping की चीज़ें ऐड करते हैं तो आपको इस तरह का मैसेज आ जाएगा कि आपके जो प्राइस हैं वो चेंज हो चुके हैं और रेट बढ़ चुकी है। तो इसका मतलब क्या हमेशा sale में हमको लॉस होता है या हमको sale से नहीं खरीदना चाहिए? तो ऐसा नहीं है। टू फिफ्टी रुपीज़ का जो पहले सैनिटाइज़र की बॉटल थी वो अभी इस sale में मिल रही है वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ की, यानी कुछ रेट्स कम भी होती हैं। और साथ ही साथ आपको sale में मिल जाता है ten percent instant discount credit cards के ऊपर।
जो पहले नॉर्मल डेज़ में या तो कैशबैक होता है। तो क्या हमको shopping करनी चाहिए इस तरह की फ्रीडम sale या दिवाली की जो sale होती है उसमें? ये आपको डिसाइड करना है, क्योंकि आपको रेट्स पता होनी चाहिए। मार्केट्स में रेट पता कीजिए, पहले से उस आइटम को देखते रहिए और उसको अपने कार्ट में ऐड कर लीजिए ताकि आपको उसकी एक्चुअल वैल्यू मालूम चले। और सबसे बड़ी बात, किसी भी चीज़ को लेने से पहले उसके रिव्यूज़ चेक कीजिए। रिव्यूज़ में कुछ लोग रेट्स भी बताते हैं। बहुत ध्यान से shopping कीजिए, समझ कर कीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि sale के चक्कर में आप वास्तव में पागल बन जाएं। प्रॉफिट होता है लेकिन साथ ही साथ नुकसान भी होने की संभावना है। कई लोग इसमें डुप्लीकेट सामान देते हैं और कई लोग इसमें रेट्स को डबल कर कर बेचते हैं। कई बार sale ख़त्म होने के बाद भी रेट्स कम हो जाती हैं। तो sale का वेट मत कीजिए, आपका दिल जो करे वो खरीदिए, लेकिन खरीदने के पहले रेट्स कंपेयर कीजिए बाकी वेबसाइट से, मार्केट से, Online सर्वे कीजिए, उसके बाद ही परचेज़ कीजिए दोस्तों। और रिव्यूज़ ज़रूर चेक कीजिए। अगर आप इस चैनल पे नए हैं और आपको ये वीडियो पसंद आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। हैप्पी shopping. नमस्कार दोस्तों।